जै माता रानी दोस्तों आज हम सुनेंगे श्री दुर्गा सब्टश्टी का ग्यारहवा अध्याय देवताओं द्वारा देवी की स्तुति तथा देवी द्वारा देवताओं को वर्दान महर्शी मेधा कहते हैं। दैत्ये के मारे जाने पर इंदरादी देवता अगनी को आगे करके कात्याइनी देवी की स्तुती करने लगे, उस समय अभीष्ट की प्राप्ती के कारण उनके मुख खिले हुए थे. देवताओं ने कहा है शर्णागतों के दुख दूर करने वाली देवी. तुम प्रसन हो, हे संपूर्ण जगत की माता. तुम प्रसन हो, विंधेश्वरी. तुम विश्व की रक्षा करो क्योंकि तुम इस चर और अचर की इश्वरी हो. हे देवी, संपूर्ण जगत की आधार रूप हो क्योंकि तुम पृत्वी रूप में भी स्थित हो और अत्यंत पराक्रम वाली देवी हो तुम विश्णों की शक्ती हो और विश्व की बीच परम माया हो और तुमने ही इस संपूर्ण जगत को मोहित कर रखा है तुम्हारे प्रसन होने पर ही यह प्रित्वी मोक्ष को प्राप्थ होती है हे देवी, संपूर्ण विद्याय तुम्हारे ही भिन भिन स्वरूप है इस जगत में जितनी स्त्रिया है वह सब तुम्हारी ही मूर्तिया है एक मात्र तुमने ही इस जगत को व्याप्त कर रखा है तुम्हारी स्तुती किस प्रकार हो सकती है क्योंकि तुम परम बुद्धी रूप हो और संपूर्ण प्राणी रूप स्वर्ग और मुक्ती देने वाली हो आतर हिसी रूप में तुम्हारी स्तुती की गई है तुम्हारी स्तुती के लिए इससे बढ़कर और क्या युक्तिया हो सकती है संपूर्ण जनों के हृदय में बुद्धिरूप होकर निवास करने वाली स्वर्ग तथा मोक्ष प्रदान करने वाली है नारायनी देवी तुमको नमस्कार है कलाकाश्था आदी रूप से अवस्थाओं को परिवर्थन की ओर ले जाने वाली तथा प्राणियों का अन्थ करने वाली नारायनी तुमको नमस्कार है हे नारायनी संपूर्ण मंगलों के मंगल रूप वाली हे शिवे हे संपूर्ण प्रयोजनों को सिध्ध करने वाली हे शरणा गत्वत्चला तीन नेत्रों वाली गौरी तुमको नमस्कार है स्रिष्टी, स्थिती तथा संहारव की शक्ती भूता सनातनी देवी गुणों का आधार तथा सर्व सुखमई नारायनी तुमको नमस्कार है हे शरण में आये हुए शरणागतो दीन दुखियों की रक्षा में ततपर संपूर्ण पीडाओं को हरने वाली है नारायनी तुमको नमस्कार है हे नारायनी तुम ब्रहमानी का रूप धारन करके हंसों से जुते हुए विमान पर बैठती हो तथा कुष से अभिमंत्रित जल छड़कती रहती हो तुम्हे नमस्कार है माहेश्वरी रूप से त्रिशूल, चंद्रमा और सर्पो को धारन करने वाली है महा व्रिशब वाहन वाली नारायनी तुम्हे नमस्कार है मोरो तथा मुक्कुटो से घिरी रहने वाली महाशक्ती को धारन करने वाली है कौमारी रूप धारिनी निश्पाप नारायनी तुम्हें नमस्कार है हे शंक, चक्र, गत्फर, श्रांग, धनुष रूप आयुधों को धारन करने वाली वैश्णवी शक्ती रूपा नारायनी तुम हम पर प्रसन्न हो, तुम्हें नमस्कार है तुम्हें नमस्कार है तुम्हें नमस्कार है हे शिवदूती स्वरूप से दैत्यों के महामत को नश्ट करने वाली हे घोरूप वाली हे महाशब्द वाली हे नारायनी तुम्हें नमस्कार है दाढ़ों के कारण विक्राल मुख वाली मुंड माला से विभूशित मुंड मर्दिनी चा मुंडारूपा नारायनी तुम्हे नमस्कार है हे लक्ष्मी, लज्जा, महाविद्या, श्रद्धा, पुष्टी, स्वधा, धुरूवा, महारात्री तथा महाविद्यारूपा नारायनी तुमको नमस्कार है हे मेधा, सरस्वती, सर्वुत्क्रिष्ट, आश्वर्य रूपिनी, पार्वती, महाकाली, नियंदा तथा, इश्रूपिनी नारायनी, तुम्हे नमस्कार है, हे सर्वस्वरूप, सर्वेश्वरी, सर्वशक्तियुक्त देवी, हमारी भै से रक्षा करो, तुम्हे नमस्कार है हे कात्याईनी, तीनों नेत्रों से भूशित, यह तेरा सौम्य मुख सब तरह के डरों से हमारी रक्षा करें, तुम्हें नमस्कर है, हे भद्रकाली, ज्वालाओं के, समान भयंकर, अती उग्र एवं संपूर्ण असुरों को नश्ट, करने वाला तुम्हारा त्रिशूल हमें भयों से बचावे, तुमको, नमस्कार है, हे देवी, जो अपने शब्द से इस जगत को, पूरित करके डैत्यों के तेज को नश्ट करता है, वह आपका घंटा इस प्रकार हमारी रक्षा करें जैसे की, माता अपने पुत्रों की रक्षा करती है, हे चंडिके, असुरों के रक्त और चर्बी से चर्चित जो आपकी तलवार है, वह हमारा मंगल करें, हम तुमको नमस्कार करते हैं, हे देवी, तुम जब प्रसन होती हो तो संपूर्ण रोगों को नश्ट कर देती हो और जब रूष्ट हो जाती हो तो संपूर्ण वांचित कामनाओं को नश्ट कर और जो मनुष्य तुम्हारी शरण में जाते हैं, उन पर कभी विपत्ती नहीं आती। बलकि तुम्हारी शरण में गए हुए मनुष्य दूसरों को आश्रे देने योग्यों हो जाते हैं। और जहां राक्षस, विशैले सर्प शत्रुगण हैं, वहां और समुद्र के बीच में भी तुम साथ रहकर इस विश्व की रक्षा करती हो। हे देवी, तुम प्रसन हो और असुरों को मार कर जिस प्रकार हमारी रक्षा की है, ऐसे ही हमारे शत्रुओं से सदा हमारी रक्षा करती रहो। संपूर्ण जगत के पाप नश्ट कर दो और पापों तथा उनके फल स्वरूप होने वाली महामारी आदी बड़े दो उपद्रवों को शीग्र ही दूर कर दो। विश्व की पीडा को हरने वाली देवी, शरण में पड़े हो पर प्रसन हो, त्रिलोक निवासियों की पूझनिय परमेश्वरी हम लोगों को वर्दान दो, देवी ने कहा है देवताओं, मैं तुमको वर देने को तयार हूँ, आपकी जैसी इच्छा हो, वैसा वर मांग ल मैं तुमको दूंगी, देवताओं ने कहा है सरवेश्वरी, त्रिलोकी के निवासियों की समस्त पीडाओं को तुम इसी प्रकार हरती रहो और हमारे शत्रूओं को इसी प्रकार नश्ट करती रहो, देवी ने कहा वैवस्वत मनवंतर के 28 वेन यूग में दो और महा असुर शुंब और निशुंब उत्पन्न होगे, उस समय मैं नंद गोप के घर से यशोदा के गर्प से उत्पन्न होकर विंध्याचल परवत पर शुंब और निशुंब का सहार करूंगी, फिर अत्यंत भयंकर रूप से पृत्वी पर अवतीर्ण होकर मैं वैप्रचित्ती नामक दानवों का नाश करूंगी। उन भयंकर महा असुरों को भक्षन करते समय मेरे दांत अनार पुष्प के समान लाल होगे। इसके पश्चात स्वर्ग में देवता और पृत्वी पर मनुष्य मेरी स्तुती करते हुए मुझे रक्तदंतिका कहेगे फिर जब सो वर्षों तक व करेगे। उसी समय मैं अपने शरीर से उत्पन हुए प्राणों की रक्षा करने वाले शाकोद्वारा सब प्राणियों का पालन करूंगी और तब इस प्रित्वी पर शाकम भरी के नाम से विख्यात होंगी और इसी अवतार में मैं दुर्ग नामक महा असुर का वद और इससे मैं दुर्गा देवी के नाम से प्रसिद्ध होंगी। इसके पश्चात जब मैं भयानक रूप धारन करके हिमाले निवासी रिशियों महर्शियों की रक्षा करूंगी तब भीमा देवी के नाम से मेरी ख्याती होगी और जब फिर अरुन नामक असुर तीनों लो जब जब प्रित्वी राक्षसों से पीडित होगी तब तब मैं अफ्तरित होकर शत्रूओं का नाश करूंगी।